हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल के सभी दर्शकों को मेरा यानी डॉक्टर रघुवीर सिंह मौर्य का नमस्कार। दोस्तों, मैं Rpsc से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट आपके लिए लेकर आया हूं। देखिए, 30 मई 2023 की यानी आज की अपडेट है और ये संस्कृत शिक्षा विभाग से रिलेटेड स्कूल लेक्चरर से रिलेटेड जो है अपडेट है। स्कूल लेक्चरर सामान्य व्याकरण विषय का रिजल्ट जो है वो Rpsc के द्वारा अनाउंस कर दिया गया है। तो पूरी न्यूज़ जो है वो विस्तार के साथ में सुनिए। संस्कृत शिक्षा विभाग हेतु प्राध्यापक विद्यालय लेक्चरर स्कूल प्रतियोगी परीक्षा 2022 के अंतर्गत सामान्य व्याकरण विषय के पदों हेतु आयोग द्वारा प्रथम प्रश्न पत्र सामान्य ज्ञान एवं सामान्य अध्ययन तथा द्वितीय प्रश्न पत्र सामान्य व्याकरण की लिखित परीक्षा ऑब्जेक्टिव टाइप क्रमशः दिनांक 15/11/2022 तथा दिनांक 16/11/2022 को आयोजित की गई थी। इसके बाद देखिए, उक्त परीक्षा के फलस्वरूप निम्नलिखित रोल नंबर वाले अभ्यर्थियों को पात्रता की जांच हेतु विचारित सूची यानी provisional list of candidates for eligibility checking में अस्थायी रूप से सम्मिलित किया जाता है। तो ये दोस्तों आपके सामने संस्कृत शिक्षा विभाग का जो है स्कूल व्याख्याता का रिजल्ट है सामान्य व्याकरण विषय का। ये जो अभ्यर्थी हैं पैंसठ, ये जो टोटल पैंसठ अभ्यर्थी आपके सामने ये रोल नंबर हैं। इन अभ्यर्थियों को Rpsc के द्वारा और संस्कृत डिपार्टमेंट के अंदर जो स्कूल व्याख्याता की वैकेंसी निकली थी उसके अंदर व्याकरण जो विषय है, ठीक है, उसके लिए और अस्थायी रूप से उत्तीर्ण घोषित किया गया है। ठीक है, तो ये रोल नंबर आपने देख लिए होंगे। आगे की जो बात है वो देखिए, ये सूची चयन प्रक्रिया में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों की अभ्यर्थिता सुनिश्चित किए जाने के क्रम में केवल दस्तावेज सत्यापन के उद्देश्य से है तथा यह चयन सूची वरीयता सूची नहीं है। अंतिम रूप से सफल अभ्यर्थियों की सूची दस्तावेज सत्यापन के पश्चात जारी की जाएगी। यानी ये सिर्फ प्रोविजनल जो लिस्ट है वो है, अस्थायी लिस्ट है, क्योंकि फाइनल जो लिस्ट होगी वो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के पश्चात Rpsc के द्वारा जारी की जाएगी। आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होंगे काउंसलिंग के जरिए, और काउंसलिंग जो है अभी Rpsc ऑनलाइन काउंसलिंग स्टार्ट कर रही है। ठीक है, तो आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनका ऑनलाइन वेरिफिकेशन किया जाएगा काउंसलिंग के जरिए, और उसके पश्चात जिनके डॉक्यूमेंट्स क्लियर पाए जाएंगे, ओके पाए जाएंगे, उन अभ्यर्थियों को जो है फाइनल रूप से और ज्वाइनिंग के लिए लोक सेवा आयोग के द्वारा शिक्षा निदेशालय बीकानेर को जो है उनकी लिस्ट प्रेषित कर दी जाएगी और उनके द्वारा फिर उनको ज्वाइनिंग प्रदान कर दी जाएगी। तो आगे देखिए, दस्तावेज सत्यापन का कार्य काउंसलिंग के माध्यम से किया जाएगा। अतः अभ्यर्थी अपना विस्तृत आवेदन पत्र भरकर काउंसलिंग के समय उपस्थित होवें।
काउंसलिंग के विस्तृत कार्यक्रम के संबंध में आयोग की वेबसाइट एवं अन्य माध्यम से यथासंभव पृथक से सूचित कर दिया जाएगा। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि Rpsc से रिलेटेड जो भी अपडेट है वो आपके पास में समय पे आ सके। तो Rpsc इसके लिए क्या करेगी, काउंसलिंग करेगी। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए Rpsc काउंसलिंग करेगी और काउंसलिंग के लिए आपके आपको क्या करना है, अलग से Rpsc सूचित करेगी आपको कि आपकी काउंसलिंग जो है वो ऑफलाइन होगी या ऑनलाइन होगी। ठीक है, अगर ऑफलाइन होगी तो आपको अपना विस्तृत आवेदन पत्र जो है वो भर करके और उसके साथ सारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं, शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक जो दस्तावेज हैं वो सेल्फ अटेस्टेड करके आपको Rpsc कार्यालय में जमा कराना है। ठीक है, कार काउंसलिंग के डेट जो है उस डेट के ऊपर। और अगर ऑनलाइन होगी तो उसके लिए अलग से Rpsc आदेश जारी करेगी, तो आपको फिर ऑनलाइन पूरी जो डिटेल है, विस्तृत आवेदन पत्र की पूरी डिटेल है वो ऑनलाइन भरनी है। और जो जो डॉक्यूमेंट्स जो हैं इस पोस्ट के लिए प्रशैक्षणिक और शैक्षणिक जो डॉक्यूमेंट्स आवश्यक है, मांगे गए हैं, वो आपको सारे जो है ऑनलाइन अपलोड करने होंगे। ठीक है, इसके बाद देखिए आगे, आयोग द्वारा अभ्यर्थिता की पात्रता की जांच विज्ञापन की शर्तों नियमों के अनुसार की जाएगी। पात्रता की समस्त शर्तें नियमानुसार पूर्ण नहीं करने वाले अभ्यर्थियों की पात्रता आयोग द्वारा रद्द कर दी जाएगी तथा पात्र पाए गए अभ्यर्थियों में से ही नियमानुसार मुख्य चयन सूची और आरक्षित सूची जारी की जाएगी। तो आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन जो होगा वो विज्ञापन की शर्तों के अकॉर्डिंग होगा, विज्ञापन के नियमों के अकॉर्डिंग होगा कि विज्ञापन में जो शर्तें बताई गई है, जो नियम बताए गए हैं, उन शर्तों और नियमों का आ, आप पालन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, आप वो योग्यता, वो क्वालिफिकेशन धारण करते हैं कि नहीं करते, ठीक है, ये डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के जरिए पता लगाया जाएगा। और अगर आप योग्य पाए जाते हैं तो आपको जो है फिर आपकी लिस्ट जो आगे बीकानेर प्रेषित कर दी जाएगी ज्वाइनिंग के लिए। और अगर अयोग्य पाए जाते हैं तो आपको जो है आपका ये जो सूची से नाम हटा दिया जाएगा और आपसे जो कम मेरिट वाला विद्यार्थी है उसको जो है वरीयता प्रदान की जाएगी। अब देखिए इस विषय की जो कट ऑफ मार्क्स है वो कितनी रही है आपके सामने, कट ऑफ मार्क्स आप देख सकते हैं। ये जनरल की कट ऑफ मार्क्स है, तो जनरल की जो सामान्य कट ऑफ मार्क्स रही है वो दो सौ इकहत्तर पॉइंट इकतालीस है। डेट ऑफ बर्थ की जो कट ऑफ मार्क्स है वो चौदह छः उन्नीस सौ छियानवे है। डेट ऑफ बर्थ की कट ऑफ मार्क्स का मतलब ये है कि अगर दो अभ्यर्थी हैं या तीन अभ्यर्थी हैं, उनके कट ऑफ मार्क्स समान आ रहे हैं, ठीक है, जनरल के ही मान लो, और उनके अंक समान आ रहे हैं, लेकिन डेट ऑफ बर्थ जो है वो अलग अलग है, तो सबसे पहले किसको लिया जाएगा? अगर एक ही पोस्ट है तो किसको लिया जाएगा? जो डेट ऑफ बर्थ जिसकी सबसे ज़्यादा है, ठीक है, उसको पहले वरीयता प्रदान की जाएगी। इसके बाद में ई डब्ल्यू एस की जो कट ऑफ मार्क्स है वो आपके सामने है, जनरल की है दो सौ उनहत्तर पॉइंट चौंतीस, ठीक है। एस सी की जो कट ऑफ मार्क्स रही है वो सामान्य की रही है दो सौ तैंतीस पॉइंट नब्बे। एस टी की जो कट ऑफ मार्क्स रही है वो आपके सामने दो सौ पंद्रह पॉइंट दस। ओ बी सी की जो कट ऑफ मार्क्स रही है वो सामान्य की रही है दो सौ उनचास पॉइंट तिरानवे और एम बी सी की जो कट ऑफ मार्क्स रही है वो सामान्य की रही है दो सौ नौ पॉइंट सड़सठ, ठीक है। और ये आगे जो है डेट ऑफ बर्थ की कट ऑफ मार्क्स है।
इसके बाद में है हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन का मतलब होता है क्षैतिज आरक्षण, यानी आरक्षण के अंदर आरक्षण। तो इसमें जैसे अक्स सर्विसमैन है, इनको जो है अलग अलग कैटेगरी के अंदर इनकी सीटें रिजर्व होती हैं, तो इनकी जो कट ऑफ मार्क्स रही है वो जीरो पाँच पॉइंट तीन पाँच रही है, ठीक है। और ये बाकी जो विकलांग वगैरह हैं, अलग अलग कैटेगरी हैं जो, उनकी जो कट ऑफ मार्क्स रही है एक सौ तैंतीस पॉइंट तैंतीस रही है। तो ये था दोस्तों संस्कृत शिक्षा विभाग के द्वारा जो स्कूल व्याख्याता भर्ती का रिजल्ट जारी किया गया है व्याकरण विषय का, उससे रिलेटेड अपडेट। तो इसी प्रकार की अपडेट आप समय पे प्राप्त करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक करें। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।